Welcome to Ishani videos. Kundali Bhagya के आने वाले एपिसोड में अर्जुन Preeta को शादी करने के लिए मजबूर करने वाला है। अर्जुन Preeta से शादी करने वाला है। पृथ्वी की वापसी होने वाली है और उसके साथ साथ पृथ्वी के वापस आने के बाद में काफी बड़े ट्विस्ट भी आने वाले हैं। अब Preeta क्या अर्जुन से शादी करेगी? क्या अर्जुन की यहाँ पर बातों को वो सीरियसली लेगी या फिर यहाँ पर मजाक में हटा देगी? और आखिर में क्या अर्जुन सच में अपना यहाँ पर रिवेंज छोड़कर Preeta से फिर से शादी करेगा? चलिए सारी बातें बताएंगे हम आपको इस वीडियो के अंदर, लेकिन उसको बताने से पहले आप सब एक लाइक जरूर कर दीजिएगा ताकि हमें अप्रिसिएशन मिले और हम आपको ऐसी ही रियल और इंटरेस्टिंग update हमेशा प्रोवाइड कराते रहें। सबसे पहले बात करें आने वाले एपिसोड की, तो आने वाले एपिसोड में अब यहां पर सबसे पहले अर्जुन और Preeta के बीच में इंटरेक्शन होगा, जहां पर अर्जुन Preeta से बोलते हुए नजर आएगा कि आखिर में मैं तुमसे शादी करना चाहता हूं। और उसके साथ साथ यहां पर जब Preeta बोलेगी कि आखिर में मैं तो यहां पर ऋषभ की पत्नी हूं, जिसके बाद में अर्जुन बोलते हुए नजर आएगा मैं यहां पर ऋषभ को तुम्हारी पत्नी नहीं मानता और यहां पर मैं ये शादी भी नहीं मानता, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूं। जिसके बाद में अर्जुन यहां पर जबरदस्ती हाथ पकड़कर Preeta से अपनी यहां पर शादी करने के लिए एक कपड़ा फेंककर उस पर आग लगाकर फेरे लेने लग जाता है। ये सब प्रोमो में दिखाया गया है, लेकिन आने वाले एपिसोड में पृथ्वी की एंट्री के साथ साथ यहां पर कई सारे और भी बड़े ट्विस्ट आने वाले हैं। सबसे पहले बात करें आने वाले एपिसोड की, तो आने वाले एपिसोड में Preeta और अर्जुन के बीच में यहां पर थोड़ा बहुत इंटरेक्शन और बढ़ेगा, जिसके बाद में यहां पर Preeta को karan का एहसास होते हुए बार बार नजर आएगा कि आखिर में यहां पर Preeta बार बार अर्जुन के नज़दीक जाएगी। वो भी ये देखकर कि आखिर में सारी बातें karan से जुड़ रही हैं, वो दूर जाने की कोशिश करेगी लेकिन फिर भी वो बार बार पास आते जाएगी अर्जुन के। और यहीं पर होगा सबसे बड़ा इंसिडेंट, जहां पर अर्जुन की जलन और भी ज़्यादा बढ़ने वाली है। और यहां पर सबसे बड़ा ट्विस्ट तो तब आएगा जब यहां पर अर्जुन Preeta के सामने ये बात रखेगा कि आखिर में वो उसे प्यार करता है, वो उससे शादी करना चाहता है, लेकिन यहां पर उसका सबसे बड़ा मकसद कुछ और नहीं, यहां पर उसका मकसद है Preeta और ऋषभ को बर्बाद करना और सच्चाई का पता लगाना। यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि अर्जुन अब यहां पर Preeta को देखकर काफी ज्यादा जल रहा होगा कि आखिर में यहां पर Preeta और ऋषभ दोनों एक दूसरे के काफी ज्यादा क्लोज आ रहे हैं। यहां पर अंजलि इस बात को देखकर काफी ज्यादा गुस्से में आएगी और उसके साथ साथ अर्जुन के चेहरे को देखकर वो काफी ज्यादा यहां पर थोड़ी परेशान हो जाएगी। और वहीं दूसरी तरफ पृथ्वी एंट्री लेगा एक बार फिर से, वो भी लूथरा हाउस में, लेकिन कैसे वो देखना बड़ा दिलचस्प रहेगा। तो आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं आने वाला एपिसोड देखने के लिए और नए प्रोमो को देखने के लिए कमेंट करके जरूर बताना। चैनल पर नए हो तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना और भी रियल और इंटरेस्टिंग update आपको ऐसे ही मिलते रहेंगी।